Good morning dear students, हम बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन पढ़ रहे थे। आज नेक्स्ट टॉपिक है उसका हार्ट। हार्ट क्या है बेटा? इम्पोर्टेंट पार्ट है सर्कुलेशन का। जिस तरह से रेस्पिरेशन का लंग्स था, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम का एलिमेंट्री कैनाल था, एक्सीरेटरी सिस्टम का किडनी होगा, उस तरह से सर्कुलेशन का कौन है? हार्ट। हार्ट क्या होता है? हार्ट सभी वर्टिब्रेट्स में प्रेजेंट होता है, मस्कुलर ऑर्गन होता है। कौन से मसल्स का बना है? कार्डिक मसल का। पंपिंग ऑर्गन का काम करता है, ब्लड को रिसीव करता है, ब्लड को पंप करता है वेरियस ऑर्गन और टिश्यू तक, और स्पॉन्टेनियस रिथमेटिकली चेंज में जाता है, अपने आप बीट करता रहता है कंटिन्यू, ठीक है। इसमें आता है बेटा फिशेस के अंदर, फिशेस के अंदर टू चैम्बर्ड हार्ट होता है, एक ओरिकल एक वेंट्रिकल, जिसे कैसा हार्ट कहते हैं? वीनस हार्ट। क्यों? क्योंकि इसमें बेटा मिक्सिंग होगी ब्लड की, ठीक है। इसमें ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड तो अलग होते ही नहीं है, ठीक है, इसीलिए इसको वीनस हार्ट कहते हैं। एम्फीबियंस में बेटा थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, एक वेंट्रिकल और टू ओरिकल। इसमें भी मिक्सिंग होगी ब्लड की, क्योंकि एक वेंट्रिकल है और टू ओरिकल्स हैं, ठीक है, तो वेंट्रिकल में एट लास्ट में जाके मिक्स हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट आता है बेटा रेप्टाइल्स के अंदर, रेप्टाइल्स के अंदर, ठीक है, एम्फीबियंस के बाद क्या आता है? रेप्टाइल्स। रेप्टाइल्स के अंदर होता है बेटा partially three chambered heart. Partially three chambered heart का मतलब है कि पूरी तरह से फोर चैम्बर नहीं होता, ये जो चैम्बर है ये हाफ पार्टीशन कर जाते हैं इस तरह से, ठीक है, पूरे कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होता। ये टू ओरिकल्स हैं और ये एक वेंट्रिकल और ये भी वेंट्रिकल जो इनकम्प्लीटली डिवाइड है, जिसे क्या कहते हैं हम? Reptiles. Two auricle and partially divide ventricle. Exception है इसमें क्रोकोडाइल, जिसमें फोर चैम्बर हार्ट होता है। देखो ये फिशेस का हार्ट दिखा रखा है, वन ओरिकल वन वेंट्रिकल। ये एम्फीबियंस का हार्ट दिखा रखा है, राइट ओरिकल लेफ्ट ओरिकल और वेंट्रिकल, पूरा चैम्बर है, मिक्सिंग हो जाएगी, यहाँ से ब्लड आया तो यहाँ मिक्स होगा पक्का, ठीक है। इसके बाद देखो रेप्टाइल्स के अंदर पार्शियली इनकम्प्लीटली डिवाइड हो रहा है, ठीक। ये है बर्ड्स और मैमल्स के अंदर फोर चैम्बर, पार्शियली नहीं है इसमें, कंप्लीटली डिवाइड है, तो फोर चैम्बर है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई भी मिक्सिंग नहीं होती है बर्ड्स और मैमल्स में। कितने चैम्बर होता है बेटा? फोर चैम्बर। इसीलिए हम लोग डबल सर्कुलेशन करते हैं। क्या करते हैं? Double circulation. डबल सर्कुलेशन क्या होता है बेटा? पल्मोनरी एक बार तो, ठीक है, पल्मोनरी का मतलब लंग्स के अंदर, दूसरी बार सिस्टमेटिक, सिस्टमेटिक का मतलब है बॉडी के अंदर। फॉर एग्जाम्पल देखो लेफ्ट ओरिकल, ये देखो आप बॉडी, बॉडी के ऊपर पार्ट से और बिलो पार्ट से दोनों तरफ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया, कहाँ गया? राइट ओरिकल में। राइट ओरिकल से राइट वेंट्रिकल में, राइट वेंट्रिकल से लंग्स में, लंग्स से ऑक्सीजनेटेड ब्लड उठाया लेफ्ट ओरिकल में, लेफ्ट ओरिकल से लेफ्ट वेंट्रिकल में, लेफ्ट वेंट्रिकल से बॉडी में। तो एक बार तो किसको रिपीट कर रही है? लंग्स को यहाँ तक, ठीक है, और इधर वाले पार्ट में बॉडी को, तो जो ब्लड है वो ट्वाइस गया, तो उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? डबल सर्कुलेशन। समझ में आया? टेंथ क्लास में भी पढ़ा था हमने ये, ठीक है। अब आता बेटा हार्ट कैसा होता है इंटरनली और एक्सटर्नली, इस बात को समझेंगे। हार्ट बेटा होलो मस्कुलर ऑर्गन होता है और इसका साइज इस तरह से होता है हमारी फिस्ट, ठीक है, इस तरह से ये लंग्स के बीच में यूं लाई करता है, दोनों लंग्स के बीच में, ठीक है। थोरेसिक कैविटी यानी कि ये आपका हेड हो गया, ये जो बीच का पार्ट है चेस्ट कैविटी, थोरेसिक कैविटी, इसके अंदर दोनों लंग्स के बीच में यहाँ पर लाई करता है, ठीक है। इसकी जो लेयर होती है बेटा उसे पेरिकार्डियम कहते हैं। इनर अंदर की तरफ विसरल पेरिकार्डियम, बाहर की तरफ पैराइटल पेरिकार्डियम। इन दोनों लेयर के बीच में एक कैविटी प्रेजेंट होती है जिसे पेरिकार्डियल कैविटी कहते हैं। इसमें फ्लूइड भरा हुआ होता है जिसे पेरिकार्डियल फ्लूइड कहते हैं, ठीक है। समझ में आया? अब आता है बेटा इंटरनली और एक्सटर्नली हार्ट की स्ट्रक्चर कैसी होती है। एक्सटर्नली जो हार्ट है पहले वो पढ़ेंगे कि बाहर की तरफ से कैसा लगता है। बाहर की तरफ से बेटा हमें पता है हमारा हार्ट कैसा है, फोर चैम्बर्ड, ठीक है, कैसा है? फोर चैम्बर्ड, इस तरह से फोर चैम्बर्ड हार्ट है, ठीक। ऊपर का जो छोटा पार्ट है वो ओरिकल कहलाता है, नीचे का जो बड़ा पार्ट है वो वेंट्रिकल कहलाता है। हार्ट डबल पंप करता है, right part deoxygenated blood carry करता है, left part oxygenated blood carry करता है। तो हार्ट कितने चैम्बर्ड हुआ? फोर चैम्बर, ठीक है। ओरिकल स्मॉलर पार्ट होता है, वेंट्रिकल लार्जर पार्ट होता है। ओरिकल हमेशा कलेक्ट करता है ब्लड को और वेंट्रिकल डिस्ट्रीब्यूट करता है, इसीलिए इसे कलेक्टिंग चैम्बर कहते हैं, ठीक है। ओरिकल जो है वो वेंट्रिकल से अलग है। इस अपर्चर को, इस चीज को क्या कहते हैं बेटा? कोरोनरी सल्कस। और वेंट्रिकल वेंट्रिकल से अलग है। इस सब पार्टीशन को क्या कहते हैं बेटा? इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव, इंटरवेंट्रिकुलर ग्रूव। ये एक्सटर्नली हमें हार्ट दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं हम इंटरनल स्ट्रक्चर की, हार्ट के इंटरनल स्ट्रक्चर की। देखो बेटा, ये वीना कैवा है, इंफीरियर वीना कैवा जो बॉडी के निचले पार्ट से ब्लड लेके आएगी। ये सुपीरियर वीना कैवा है जो बॉडी के ऊपर पार्ट से ब्लड लेके आएगी। ये ओपन कर जाएगी बेटा इस ओपनिंग से। ये देखो इंफीरियर वीना कैवा की ओपनिंग है ये, ये सुपीरियर वीना कैवा की ओपनिंग है। और कहाँ खाली कर देगी ब्लड को दोनों मिल करके? राइट ओरिकल में, राइट ओरिकल में। जब ये फिल हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ एक वाल प्रेजेंट है बेटा इस तरह से, उस वाल को कहते हैं ट्राइकस्पिड वाल, ठीक है। इसके फ्लैप्स यहाँ हैं, जैसे ही ये ब्लड यहाँ खाली कर देगी और वेंट्रिकल भरने लगेगा तो ये ऊपर जा कर के इससे टकरा जाते हैं, ठीक है। तो ये ट्राइकस्पिड वाल है। ये आपको जो दिखाई दे रही है इस तरह से जो ग्रूव्स दिखाई दे रहे हैं, ये इसको खोल कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन में हेल्प करते हैं। Column carneae and papillary muscle. Papillary muscle थोड़े ब्रॉड होते हैं, कोलम कार्नी थोड़ी नैरो होती है। यहाँ तक समझ में आया राइट पार्ट। अब देखो बेटा, ये फिल होते ही ये सेमिल्यूनर वाल से with the help of pulmonary, with the help of pulmonary artery कहाँ चले जाते हैं? लंग्स में चले जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, ये लेफ्ट पार्ट है। लेफ्ट पार्ट में ब्लड आएगा हार्ट से, ठीक है, पल्मोनरी वीन के द्वारा। ये ओपनिंग है पल्मोनरी वीन की, इधर देखो, ठीक है। पल्मोनरी वीन से ये बाइकस्पिड वाल के फ्लैप है इस तरह से, पेपिलरी मसल और कोलम कार्नी, ठीक, ये कोलम कार्नी और पेपिलरी मसल मौजूद है। ये बाइकस्पिड वाल से इसमें फिल हो जाएगा पूरा ब्लड, ठीक। और ये इसका सेमिल्यूनर वाल है और इससे कहाँ चला जाएगा? ओट्रिक आर्च में। ओट्रिक आर्च डिवाइड होती हैं जो बॉडी में चली जाती हैं, ठीक है। समझ में आया बेटा? ये हार्ट का आप क्या देख रहे हो? इंटरनल स्ट्रक्चर, इसको अच्छे से समझ रहे हैं आप। इसकी पार्टीशन को क्या कह रहे हैं बेटा? इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, ठीक है, राइट वेंट्रिकल। और ये जो दिखाई दे रहे हैं आपको ग्रूव से क्या है? कोलम कार्नी और पेपिलरी मसल, जो किसी भी वाल को ओपन या क्लोज करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। इंटरनल स्ट्रक्चर अच्छे से समझ में आया, ठीक। इसके बाद हम इसकी वर्किंग पढ़ेंगे कि हार्ट वर्क कैसे करता है। बहुत आसान है, इसको रटना नहीं है, ठीक है। सभी की अलग-अलग ओपनिंग्स होती हैं, इनको ओपन और क्लोज करने के लिए फ्लैप्स होते हैं। जैसे ये फिल होते हैं उससे टकराते हैं और उसको ओपन कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं, ठीक है। समझ में आया बेटा? Thank you.